नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Poor Movie Goer पे। और दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं एक मूवी रिव्यूअर के बारे में। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पर उनका नाम नहीं लेने वाला, क्योंकि दोस्तों नाम लेने से स्ट्राइक आने की आशंकाएं काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो दोस्तों बिना नाम लेते हुए मैं बस उनका इंट्रो आपके सामने पेश कर देता हूँ, आप लोग खुद पता लगा लीजिए कि वो कौन है। Hello and welcome to Hollywood Wala. तो दोस्तों अब आप लोग समझ ही गए होंगे कि हम यहाँ पर किन के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों ये जो बंदे हैं इनका एक मूवी रिव्यू चैनल है। मैं भी आज ए व्यूअर इनके वीडियोस कभी कभार देख लेता हूँ। और दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक दो चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर भी कर देना चाहता हूँ कि दोस्तों यहाँ पर मैं किसी भी प्रकार का हेट या नफरत फैलाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ इन बंदे के खिलाफ। मैं यहाँ पर दोस्तों सिर्फ इनके कुछ सवालों का जवाब देना चाहता हूँ। दोस्तों इनका कल मैंने दो वीडियो देखा, इन्होंने दोस्तों एक दिन में दो वीडियो बना डाले नेपोटिज्म को डिफेंड करते हुए, और यहाँ पर इन्होंने कई सारी पॉजिटिव चीज़ों के बारे में बात किया, मतलब कि नेपोटिज्म को बहुत ही पॉजिटिव लाइट में रख के दिखाने की कोशिश की। और आखिरी का जो इनका वीडियो था नेपोटिज्म के ऊपर, जहाँ पर इन्होंने ये कहा कि नेपोटिज्म पर ये उनकी आखिरी डिबेट है, अब दी एंड, मतलब कि अब वो नेपोटिज्म के ऊपर वीडियो नहीं बनाएंगे। तो दोस्तों इन्होंने अपने उस वीडियो में कुछ सवाल पूछे हैं और दोस्तों मैं यहाँ पर बहुत ही डिसेंट वे में उन सवालों का जवाब देने वाला हूँ। मैं दोस्तों यहाँ पर किसी भी प्रकार का नफरत या हेट फैलाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ उनके लिए। तो दोस्तों ये चीज़ पहले आप लोग समझ जाइए कि ये बस बहुत ही डिसेंट वे में बनाया गया वीडियो है, जहाँ पर हम बहुत ही डिसेंट वे में उनको रिप्लाई देने वाले हैं। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं कि इन्होंने अपने इस वीडियो में पहले क्या कहा। दोस्तों यहाँ पर इन्होंने कहा कि भैया मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू नहीं रखने वाला, मैं अपना ओपिनियन यहाँ पर नहीं रखने वाला, मैं कुछ फैक्ट बेस्ड सवाल आपसे पूछूंगा और आपको सिर्फ उन सवालों का जवाब देना है। That's why मैं यहाँ पर सामने आ गया हूँ सवालों का जवाब देने के लिए। पहले दोस्तों इन्होंने कुछ नेपोटिज्म के नाम लिए, मतलब कि स्टार किड्स के नाम लिए, वो स्टार किड्स जो कि इंडस्ट्री में सक्सेसफुल नहीं हो पाए। यहाँ पर दोस्तों इन्होंने उदय चोपड़ा, हर्षवर्धन कपूर, आतिया शेट्टी, मिमो चक्रवर्ती, आर्य बब्बर, जैकी भगनानी, तुषार कपूर एंड करण देओल का नाम लिया। और दोस्तों इन नामों को लेके इन्होंने यही बताने की कोशिश की कि किस तरीके से ये लोग भी स्टार किड्स थे, लेकिन ये लोग सक्सेसफुल नहीं हो पाए, बहुत बड़े सुपरस्टार नहीं बन पाए। उसके बाद दोस्तों इन्होंने कुछ सक्सेसफुल आउटसाइडर्स का नाम लिया और ये जो लिस्ट है आप लोग सुन लीजिए, S R K, Akshay Kumar, John Abraham, Deepika Padukone, Priyanka Chopra, Kangana Ranaut, Nawazuddin Siddiqui, Ayushmann Khurrana, Rajkummar Rao, Kriti Sanon. और उसके बाद इन्होंने कहा कि लिस्ट जाते ही जाता है। तो दोस्तों ये जो दो लिस्ट इन्होंने हम लोगों के सामने पेश की, इसके बारे में भी दोस्तों हम लोग आगे बात करेंगे। लेकिन दोस्तों पहले इनके कुछ सवाल के हम जवाब दे देते हैं जो कि दोस्तों इन्होंने पूछे हैं। दोस्तों पहला सवाल ये पूछते हैं कि अगर नेपोटिज्म से स्टार बनते तो आदित्य चोपड़ा क्यों नहीं उदय चोपड़ा को स्टार बना देते। तो दोस्तों इनको मैं बस यही कहना चाहता हूं, दोस्त आपको बहुत ही अच्छे से पता होगी कि उदय चोपड़ा कौन है और उदय चोपड़ा ने कितनी वाई आर एफ बैनर के अंडर फिल्में की हैं। तीन फिल्में उन्होंने की हैं धूम फ्रेंचाइजी की, धूम वन, धूम टू, धूम थ्री।
और उसके अलावा इनको मोहब्बतें में लॉन्च किया गया था। उसी के साथ साथ मेरे यार की शादी है, नील एंड निकी और भी पता नहीं कई फिल्में भी होंगी। तो एक चीज़ यहाँ पर दोस्त आपको समझने की ज़रूरत है कि अगर उदय चोपड़ा आउटसाइडर होते, एक बहुत बड़े सेलिब्रिटी के बच्चे नहीं होते, एक स्टार किड नहीं होते, तो क्या उनको आठ आठ वाई आर एफ बैनर के अंडर बनाई गई फिल्मों में काम मिला होता? बिल्कुल भी नहीं मिला होता। उनको कोई पहचान भी नहीं मिल पाती अगर वो एक आउटसाइडर होते। लेकिन फिर भी उनको आठ आठ फिल्मों के ज़रिए ऑडियंस के ऊपर थोपने की कोशिश की वाई आर एफ बैनर ने। ये चीज़ आप समझने की कोशिश कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये पूछते हैं कि एक और मोहतरमा है, इनका नाम मैं नहीं लेना चाहता, जो सीरियल्स प्रोड्यूस करती हैं, जिनके ऊपर अभी काफ़ी ज़्यादा विवाद हो रहा था। इन्होंने अपनी वेब सीरीज़ में आर्मी को बहुत ही गलत वे में रिप्रेजेंट किया, आर्मी की वर्दी का अपमान किया। तो ये जो मोहतरमा है, इन्होंने क्यों नहीं अपने भाई को, तुषार कपूर को स्टार क्यों नहीं बना दिया? तो एक चीज़ मैं आपको दोस्त बताना चाहूँगा, आप उनके हर फिल्म को देख लीजिए, मतलब कि जो भी फिल्में इनकी बहन ने प्रोड्यूस की हैं, हर फिल्म में आपको ये बंदा नज़र आ जाएगा। शायद इक्का दुक्का फिल्म में नज़र ना आए, लेकिन हर फिल्म में नज़र आ जाएगा। और उसी के साथ साथ आप ये भी समझने की कोशिश कीजिए कि कितनी बार इस बंदे को, जो कि उतना बेहतरीन एक्टर नहीं है, इस बंदे को कितनी बार लॉन्च करने की और ऑडियंस के ऊपर थोपने की कोशिश की है इनकी बहन ने, जो कि एक बहुत बड़ी प्रोड्यूसर है। तो एक चीज़ यहाँ पर आप समझने की कोशिश कीजिए कि अगर ये बंदा आउटसाइडर होता तो क्या इसको इतना काम मिल पाता? क्या इनकी एक्टिंग को देखकर इनको कोई एक भी फिल्म में काम मिला होता? बिल्कुल भी नहीं मिला होता। लेकिन ये नेपोटिज्म का ही आशीर्वाद है, इस भाई भतीजावाद की ही then है कि ऐसे एक्टर जो डिज़र्व नहीं करते फिल्मों में काम करना, उनको 30-30, 40-40 फिल्मों में काम मिलता है, बार-बार लॉन्च किया जाता है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर, तो दोस्तों इन्होंने कहा कि क्या हम श्रद्धा कपूर को इसलिए पसंद करते हैं क्योंकि वो शक्ति कपूर की बेटी हैं? तो दोस्त मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहूँगा, श्रद्धा कपूर को जो पहचान मिली है वो पहचान क्यों मिली है? आशिकी 2 फिल्म के चलते। इससे पहले इनकी एक फिल्म आई थी लव का दी एंड, जो शायद किसी को भी याद नहीं होगा। तो आशिकी 2 ये जो फिल्म थी भट्ट कैंप्स की, यहाँ पर भट्ट कैंप्स ने ऑडिशंस की बात कही थी और यहाँ पर भट्ट कैंप्स ने ये कहा था कि हम लोग नए लोगों को लेंगे, नए टैलेंट को लेंगे। और अभी भी यूट्यूब पर कई सारे वीडियोस मौजूद हैं जहां पर कई सारे स्ट्रगलिंग एक्टर्स ने अपने ऑडिशंस दिए थे आशिकी 2 के लिए। लेकिन भट्ट कैंप ने क्या किया, नेपोटिज्म जिंदाबाद बोलते हुए यहां पर इन्होंने श्रद्धा कपूर को और कुणाल रॉय कपूर को कास्ट किया। और कुणाल रॉय कपूर कौन है आपको पता ही होगा, बहुत बड़े स्ट्रगलर हैं, उनकी कोई भी जान पहचान नहीं है, उनका कोई भी बड़ा भाई नहीं है इंडस्ट्री में, कोई भी उनको नहीं जानता। ठीक है, आज के समय पर श्रद्धा कपूर ने कई फिल्मों में अच्छा काम किया है, मैं ये नहीं कहता कि श्रद्धा कपूर अच्छा काम नहीं करती, लेकिन उनको काम मिलना क्यों शुरू हुआ? क्योंकि वो शक्ति कपूर की बेटी हैं। उनको ये पहचान क्यों मिली? क्योंकि वो शक्ति कपूर की बेटी हैं। और ये जो एक ग्रुपिज्म है और ये जो एक नेपोटिज्म है, ये बहुत ही भयंकर तरीके से जड़ करके बैठा हुआ है बॉलीवुड में, इस बात को आप झुठला नहीं सकते। उसके बाद इन्होंने पूछा है कि क्या हम आलिया भट्ट को इसलिए पसंद करते हैं क्योंकि वो महेश भट्ट की बेटी हैं? तो आलिया भट्ट की तो भैया पहचान ही महेश भट्ट से है। और उसी के साथ साथ एक और चीज़ भी आप समझने की कोशिश कीजिए कि आलिया भट्ट को किस फिल्म में लॉन्च किया गया था।
धर्मा प्रोडक्शन से उनको लॉन्च किया गया था और धर्मा प्रोडक्शन से लॉन्च होने के लिए क्या करना पड़ता है आपको पता है, स्टार किड बनना पड़ता है, जिसके लिए पिछले जन्म में अच्छे कर्म करने पड़ते हैं ताकि आपको स्ट्रगल ना करना पड़े। तो एक चीज़ आप यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिए कि अगर आलिया भट्ट महेश भट्ट की बेटी नहीं रही होती तो क्या उनकी पहली फिल्म धर्मा प्रोडक्शन के अंडर बनाई गई होती और उसके बाद भी धर्मा प्रोडक्शन में बनाई गई कई फिल्मों में उनको मेन लीड कैरेक्टर प्ले करने का मौका मिला होता? बिल्कुल भी नहीं मिला होता। मैं मानता हूँ आलिया भट्ट का काम अच्छा है, कई फिल्मों में उन्होंने अच्छा काम किया है, लेकिन आलिया भट्ट से भी अच्छी एक्ट्रेस अभी भी इंडस्ट्री में मौजूद है। और ये बात बोल के मैं जानता हूँ कि कई लोग यहाँ पर आएंगे आलिया भट्ट के नाम के चलते यहाँ पर डिसलाइक करेंगे, लेकिन ये बात सच है, आलिया भट्ट से भी अच्छा काम करने वाले कई लोग मौजूद हैं इंडस्ट्री में, कई एक्ट्रेस हैं, लेकिन उन एक्ट्रेस को धर्मा प्रोडक्शन कभी भी मेन लीड कैरेक्टर प्ले करने का मौका नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? नेपोटिज्म, ग्रुपिज्म, फेवरिज्म, ये जो भी चीज़ें हैं ये बहुत ही ज़्यादा घातक है और इंडस्ट्री को यही चीज़ें बर्बाद कर रही हैं। इस चीज़ को दोस्त समझने की कोशिश कीजिए कि अगर आलिया भट्ट एक आउटसाइडर रही होती तो शायद आज आलिया भट्ट इतनी बड़ी एक्ट्रेस नहीं बन गई होती और शायद उनको इतने सारे फिल्म फेयर, स्क्रीन, जी सिने अवार्ड्स नहीं मिल रहे होते। उसके बाद इन्होंने फिर वही सवाल पूछा कि क्या हम रणबीर कपूर को इसलिए पसंद करते हैं क्योंकि वो ऋषि कपूर साहब के बेटे हैं। मैं जानता हूँ रणबीर कपूर अच्छे एक्टर हैं, मुझको काफ़ी ज़्यादा पसंद है उनकी एक्टिंग, लेकिन ये बात भी सही है कि अगर रणबीर कपूर ऋषि कपूर के बेटे नहीं होते तो क्या उनको इतनी आसानी से लॉन्च मिल गया होता? क्या उनको संजय लीला भंसाली लॉन्च करते? मुझको आप एक ऐसा आउटसाइडर बताइए जो कि बाहर से आता है और उसको संजय लीला भंसाली अपनी फिल्म में लॉन्च करते हैं। ऐसा आज तक नहीं हुआ है और शायद ना ही ऐसा आगे चल के होने वाला है। और सबसे बड़ा उदाहरण जो आपने नेपोटिज्म को डिफेंड करते हुए हमारे सामने रखा वो ये था कि बॉलीवुड के सबसे बड़े सुपरस्टार हैं अमिताभ बच्चन, पर उनके बेटे अभिषेक बच्चन का करियर ब्लॉकबस्टर नहीं बन पाया। तो एक चीज़ दोस्त आप यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिए कि अभिषेक बच्चन की जो पहली हिट फिल्म थी वो थी वाईआरएफ बैनर के अंडर बनाई हुई फिल्म धूम, और इस फिल्म के आने से पहले अभिषेक बच्चन 16 फ्लॉप फिल्मों में काम कर चुके थे, 16 फ्लॉप फिल्मों में नज़र आ चुके थे। तो दोस्त आप मुझे बस ये बताइए कि क्या एक आउटसाइडर अगर 16 फ्लॉप फिल्मों में नज़र आ चुका होता तो क्या उसको वाईआरएफ बैनर के अंडर बनाई हुई फिल्म में काम मिलता? बिल्कुल भी नहीं मिलता। समझने की कोशिश कीजिए कि ये जो नेपोटिज्म है, ये जो भाई भतीजावाद है, ये जो ग्रुपिज्म है, ये कितना ज़्यादा बॉलीवुड को घेरे हुए है, कितना ज़्यादा बॉलीवुड के अंदर घर बनाकर बैठा हुआ है और बॉलीवुड इन्हीं चीज़ों के चलते आज काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा है। उसके बाद इन्होंने जो लिस्ट बनाई है पहले उसके बारे में बात करते हैं। जो यहाँ पर इन्होंने नाम गिनाए नेपोटिज्म के बारे में, मतलब कि उन लोगों के बारे में जो इन्होंने बात की कि भैया ये लोग भी स्टार किड्स थे लेकिन फेल हो गए। तो जैसा कि हम लोगों ने बात कर लिया, उदय चोपड़ा आठ आठ वाई आर एफ बैनर के अंडर बनाई हुई फिल्मों में काम कर चुके हैं और एक आउटसाइडर कभी भी इतनी सारी वाई आर एफ बैनर के अंडर बनाई हुई फिल्मों में काम नहीं कर पाता। अब आप कहेंगे कि एस आर के, तो एसआरके का सिक्का चल चुका है उस समय से जिस समय नेपोटिज्म ने उतना बड़ा घर नहीं बनाया था बॉलीवुड में। उसके बाद दोस्तों दूसरा नाम जो इन्होंने लिया हर्षवर्धन कपूर का। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि हर्षवर्धन कपूर अनिल कपूर के बेटे हैं और इन्होंने अभी तक दो फिल्में की है और इनको राकेश मेहरा के फिल्म मिर्जिया से लॉन्च किया गया था। और मैं गारंटी बोलता हूँ कि राकेश मेहरा किसी भी एक आउटसाइडर, टैलेंटेड आउटसाइडर को भी अपनी फिल्म में लॉन्च नहीं करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात की इन्होंने आतिया शेट्टी के बारे में। आतिया शेट्टी ने चार फिल्में की हैं जिसमें से ज़्यादातर फिल्में उनकी फ्लॉप हैं, लेकिन फिर भी आने वाले समय में उनकी फिल्में आएगी। और मैं गारंटी लिख के देता हूं कि अगर एक आउटसाइडर की चार फिल्में फ्लॉप हो जाएं, चार क्या एक दो फिल्में फ्लॉप हो जाएं, तो उसको आगे चलकर मौका नहीं मिलेगा। लेकिन यहाँ पर आतिया शेट्टी को मौका मिलता रहेगा और क्यों मिलता रहेगा ये बात आप सभी जानते हैं, नेपोटिज्म, भाई भतीजावाद। उसके बाद इन्होंने बात की मिमो चक्रवर्ती के बारे में। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता देना चाहता हूं कि मिमो चक्रवर्ती मिथुन चक्रवर्ती के बेटे हैं और मिमो चक्रवर्ती ने अभी तक सात आठ फिल्में की हैं। मिमो चक्रवर्ती को जिस फिल्म से लॉन्च किया गया था जिम्मी, वो भी फ्लॉप थी। और मिमो चक्रवर्ती की अभी तक जो भी फिल्में आई हैं सिर्फ एक फिल्म को छोड़ के बाकी सभी फ्लॉप ही हैं। एक फिल्म जो आई थी विक्रम भट्ट द्वारा बनाई गई फिल्म हॉन्टेड थ्री डी, वो कुछ लोगों को पसंद आई थी, उस फिल्म की लोगों ने तारीफ की थी, लेकिन उसके अलावा ज़्यादातर फिल्में इनकी फ्लॉप हैं। और मैं फिर वही सवाल इनसे पूछना चाहता हूं कि क्या अगर मिमो चक्रवर्ती एक आउटसाइडर होते तो उनकी फ्लॉप पे फ्लॉप फिल्म बनने के बाद भी क्या उनको मौके मिल रहे होते? क्या उन्होंने आठ फिल्में की होती? बिल्कुल भी नहीं की होती। उसके बाद इन्होंने बात की आर्य बब्बर के बारे में और आर्य बब्बर ने करीब तीस फिल्मों में काम किया है। तो क्या आर्य बब्बर एक आउटसाइडर होते तो वो तीस फिल्मों में काम कर चुके होते? बिल्कुल भी नहीं। उसके बाद इन्होंने बात की जैकी भगनानी के बारे में, तुषार कपूर के बारे में। तो एक चीज़ मैं साफ साफ कह देना चाहूँगा कि जैकी भगनानी ने भी दस बारह फिल्मों में काम किया है और मुझे नहीं लगता कि उनको इतना काम मिलता अगर वो एक आउटसाइडर होते। और आखिरी बात जो ये है कि तुषार कपूर वाली, तो तुषार कपूर के बारे में मैंने बात की कि तुषार कपूर एक आउटसाइडर होते तो उनकी एक्टिंग देख के शायद उनको एक भी फिल्म में काम नहीं मिला होता। लेकिन आप खुद लिस्ट उठाकर देख लीजिए कि उस बंदे को कितनी बार लॉन्च करने की कोशिश की गई है और कितनी बार उनको कई सारी फिल्मों में काम मिला है, लेकिन फिर भी ऑडियंस उनको पसंद अभी तक उतना ज़्यादा नहीं कर पाई है, लेकिन फिर भी वो अभी भी फिल्मों में काम करते हैं, फिल्मों में बने हुए हैं। तो ये चीज़ आपको समझने की कोशिश करनी चाहिए। ये जो नेपोटिज्म है, ये जो भाई भतीजावाद है, ये जो ग्रुपिज्म है, इसके चलते बहुत ही ख़राब चीज़ें हमारे सामने आती हैं। ऐसे ऐसे स्टार किड्स को थोपने की कोशिश की जाती है जिनके अंदर टैलेंट नहीं है और जो टैलेंटेड एक्टर्स हैं उनको काम नहीं मिल पाता। उसके बाद इन्होंने नाम लिया करण देओल का, जो कि सनी देओल के बेटे हैं। तो भैया मैं बस इनको यही कहना चाहूँगा कि यार इस बच्चे को छोड़ दो, ये अभी दो हज़ार उन्नीस में ही लॉन्च हुए थे और अभी शायद इनको और भी लॉन्च किया जाएगा। और क्यों किया जाएगा? क्योंकि ये एक स्टार किड हैं। अगर करण देओल एक स्टार किड नहीं होते, एक आउटसाइडर होते, तो क्या इनको लॉन्च किया जाता? क्या इनको लेके कोई फिल्म बनाता? क्या इनकी एक्टिंग देख के कोई भी एक डायरेक्टर या प्रोड्यूसर इनको अपनी फिल्म में कास्ट किया होता? पहले आप इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए। उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर इन्होंने जो एक दूसरी लिस्ट गिनाई जहाँ पर इन्होंने बात किया सक्सेसफुल आउटसाइडर्स का, तो यहाँ पर इन्होंने S R K, Akshay Kumar, John Abraham, Deepika Padukone वगैरह वगैरह कई लोगों का नाम लिया। और साथ ही साथ दोस्तों इस लिस्ट में एक मेरे फेवरेट एक्टर नवाज भाई का भी नाम था।
तो दोस्त आपको यार समझनी चाहिए कि नवाज भाई एनएसडी से पास आउट होने के बाद भी 12 साल तक मुंबई में स्ट्रगल कर रहे थे और बड़ी बड़ी फिल्मों में 20-30 सेकंड्स के रोल कर रहे थे। एनएसडी से पास आउट होने के बाद भी एक एक्टर को 20-30 सेकंड के रोल मिलते हैं, वो पहचान नहीं मिल पाती है, उतना काम नहीं मिल पाता है। और क्यों नहीं मिल पाता है? क्योंकि इंडस्ट्री जो है भाई भतीजावाद में ही लिपटी हुई है। कई ऐसे इंटरव्यूज़ हैं जहां पर उन्होंने बताया है कि काला होने के कारण उनके साथ बहुत ही भेदभाव किया जाता था, उनको डिस्क्रिमिनेट किया जाता था। तो ये सारी जो सच्चाई है इंडस्ट्री की, ये सच्चाई के बारे में आपको बात करनी चाहिए, इन सच्चाई के बारे में आपको जिक्र करना चाहिए। लोगों के मन में अभी काफ़ी ज़्यादा गुस्सा है इस नेपोटिज्म, इस भाई भतीजावाद को लेके, और ये गुस्सा बहुत ही सही है। इस भाई भतीजावाद के चलते होता हमेशा यही है कि टैलेंटेड लोग पीछे रह जाते हैं और जो टैलेंटेड नहीं है उसको ज़बरदस्ती लाकर सामने खड़ा कर दिया जाता है। मैं मानता हूं कि बनिया अपने गले पर सिर्फ अपने बच्चे को बिठाएगा क्योंकि ये उसकी दुकान है, ये उसका विरासत है, वो किसी और को नहीं बिठाएगा। लेकिन बनिया दूसरे को दुकान खोलने से रोकेगा भी नहीं। इस चीज़ को आप समझने की कोशिश कीजिए। जब इस तरीके से इंडस्ट्री में ग्रुपिज्म होता है, जब इस तरीके से इंडस्ट्री में फेवरिज्म चलता है, नेपोटिज्म, भाई भतीजावाद ये जो चल रहा है, इसके चलते होता ये है कि जो आउटसाइडर है, जो स्ट्रगलर है, उसको तो काम नहीं मिल रहा है, और उसी के साथ साथ वो आउटसाइडर जो छः छः हिट फिल्में दे चुका है, वो आउटसाइडर जो एक अपना अलग नाम बनाने की कोशिश कर रहा है, अपने सपने को पूरा करने की कोशिश कर रहा है, उसको इस ग्रुपिज्म के चलते हर जगह से बॉयकॉट और बैन कर दिया जाता है। आप सभी के सामने यहाँ पर कॉफ़ी विद करण के वीडियोस आ रहे होंगे, आप सभी ने यहाँ पर देखा होगा सोनम कपूर का वीडियो, करीना कपूर का वीडियो, आलिया भट्ट का वीडियो, जहाँ पर ये लोग सुशांत सिंह को लेकर किस तरीके से बात कर रहे हैं। तो क्या आपको नहीं लगता कि इंडस्ट्री में ये जो ग्रुपिज्म है, ये जो फेवरिज्म है और ये जो भाई भतीजावाद का ये जो माहौल है, इसके चलते आउटसाइडर्स को भी हानि पहुंचती होगी? आउटसाइडर्स को यहाँ पर बायकॉट किया जाता है, आउटसाइडर्स को यहाँ पर अपमानित किया जाता है। क्या ये चीज़ आपको नहीं समझ में आ रही है? और आखिरी बात दोस्त, मैं आपको बस यही कहना चाहूँगा कि आपने यहाँ पर कई सारी पॉजिटिव चीज़ें गिनाई भाई भतीजावाद को लेकर, नेपोटिज्म को लेकर, कि माँ बाप अपने बच्चों के लिए करते हैं, माँ बाप अपने बच्चों के लिए क्यों नहीं करेंगे, एस आर के भी अपने बेटे को लॉन्च करेंगे और शायद कल को अक्षय कुमार भी अपने बेटे को लॉन्च करें, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, वो अपने बेटे को लॉन्च करें, कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन इंडस्ट्री में एक ऐसा माहौल बना देना, एक ऐसा ग्रुपिज्म वाला माहौल बना देना कि भैया हम जो कुछ लोग हैं सिर्फ हम ही लोग काम करेंगे, सिर्फ हम ही लोग एक दूसरे का काम करेंगे, हम ही लोग एक दूसरे को मदद करेंगे, बाकी आउटसाइडर को वो इज्जत, वो जगह नहीं दी जाएगी, आउटसाइडर को वो पहचान नहीं मिलेगी, ये जो काम है ये बहुत ही गलत है। माँ बाप अपने बच्चों को लॉन्च करें, इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन माँ बाप अगर ऐसा ग्रुप बनाकर बैठ जाएं और दूसरे आउटसाइडर को जो काम मिल रहा है उस काम को खाने की कोशिश करें तो ये तो बहुत ही बड़ा अन्याय होगा। तो दोस्तों कुल मिला जुला कर ये था मेरा वीडियो जहाँ पर मैंने बहुत ही डिसेंट वे में इनको रिप्लाई देने की कोशिश की। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो आप दोस्तों मेरे इस वीडियो को लाइक करें, और दोस्तों अगर आप उनके फ़ैन हैं तो दोस्तों आपको तो ये वीडियो पसंद नहीं आया होगा, तो आपको लाइक करने के लिए मैं नहीं बोलूँगा, आपने तो खुद ही पहले डिसलाइक कर दिया होगा। तो दोस्तों फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।